चलिए एक और बच्चे से मिलते हैं, नाम है LOVISH GUPTA, 199 रैंक है, एनआईटी इलाहाबाद अलॉट हुआ है अभी, और ये यमुना नगर हरियाणा से हैं। तो सबसे पहले बेटा आपको एनआईटी इलाहाबाद के लिए बहुत बहुत बधाई।
Thank you sir.
और लविश ने ऑनलाइन प्रिपरेशन की है। तो लविश देखिए क्या होता है, बहुत सारे बच्चे अब Impetus Gurukul के हर कोर्सेज से जुड़े हुए हैं, ऑनलाइन क्लासरूम टेस्ट सीरीज। तो ऑनलाइन कोर्सेज के साथ अलग-अलग प्रॉब्लम्स आती हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप अपने जूनियर्स को क्या बताना चाहेंगे, क्योंकि कई लोग ऑनलाइन क्योंकि इसलिए करते हैं क्योंकि नहीं निकल पाते घर से, बहुत सारे अलग-अलग इश्यूज होते हैं। तो आपका क्या मैसेज है और आपने किस ढंग से पढ़ाई की और इतनी अच्छी रैंक आई है, उसके लिए मैं फिर से एक बार बोलूंगा आपको बहुत बधाई। तो आप अपनी सक्सेस जर्नी जरूर बताएं।
My name is Lavish and I am from Yamunanagar, Haryana and I have secured All India rank 199 in NIMCET 2021 exam. Uh, सबसे पहले तो मैं इम्पीटस की uh, पूरी टीम को, शरद सर को, प्रतीक सर को और बाकी सभी जो बैक एंड पे टीचर्स काम कर रहे हैं उन सभी को मैं बहुत बहुत thank you कहना चाहूँगा कि उन्हीं की uh, मतलब इतनी मेहनत की बदौलत मेरा ये रैंक आ पाया है। uh, मैं अपने उस शरद सर के बाद मैं अपने पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मेरे पापा ने ही शरद सर से बात करके मेरा कोर्स ज्वाइन करवाया था। मैंने 2020 में भी एग्ज़ाम दिया था, उस समय मतलब सेल्फ प्रिपरेशन की थी मैंने, तो मेरा 4000 प्लस रैंक आया था। लेकिन मैंने जब मैं पेपर दे के आया तो मुझे लगा कि नहीं करनी तो एमसीए ही है और एनआईटी से ही करनी है, तो मैं 3-4 दिन का मैंने ब्रेक लिया। उसके बाद मैंने कहा नहीं करूँगा तो एमसीए या तो सेल्फ करूँगा नहीं तो कोचिंग लूँगा। तो पापा ने शरद सर से बात की और मतलब कोर्स परचेज़ किया। तो उसके बाद मैंने सिर्फ 2 ही क्लास लगाई थी। उसके बाद संडे टेस्ट आ गया, संडे टेस्ट दिया मैंने, तो मेरा स्कोर स्टार्टिंग में कम था, पर शरद सर ने जैसे बताया कि धीरे-धीरे क्लासेस देखते रहना है। उसके बाद धीरे-धीरे क्लासेस देखी, स्कोर में इम्प्रूवमेंट आई। उसके बाद सर कहते थे कि डेली रात को सोने से पहले फार्मूला रिवीजन करनी है। मैं फार्मूला रिवीजन भी करता था साथ-साथ, और मतलब जैसे एक नोट्स तैयार कर रखे थे, एक नोट, एक मतलब ए फोर शीट्स लगा रखी थी कि डेली जो नया फार्मूला होगा वो उसके अंदर लिखना है और उसको डेली रात को याद करना है टिल एग्जाम। वो करते गए धीरे धीरे। उसके बाद मतलब सबसे पहले तो मैं एक ऑफलाइन स्टूडेंट ना होके एक ऑनलाइन स्टूडेंट हूँ, मैंने अपने घर से तैयारी की है। तो उसके अंदर काफ़ी मतलब डिफ़िकल्टीज भी आती हैं, जैसे कि डिस्ट्रैक्शन हो जाता है घर में बैठ के पढ़ने से, कभी कुछ मतलब आसपास का एनवायरनमेंट नहीं ऐसा होता पढ़ने के लिए, घर में और काम भी हो रहे होते हैं, कुछ घर के भी काम बता देते हैं। पर इसके इस केस में मेरी फैमिली ने मेरा बड़ा सपोर्ट किया। उन्होंने मतलब एक साल तो मेरे को ऐसे दे दिया कि जैसे बोनस का, कोई उन्होंने मेरे को काम नहीं कहा, कुछ नहीं। और मतलब मम्मी ने पूरा सपोर्ट किया, खाने को वहीं टेबल पे मिलता था। सर ने बताया कि मतलब पढ़ना है तो बेड पे बैठ के नहीं पढ़ना है, आधे घंटे लेटेंगे उसके बाद सो ही जाएंगे, इससे बढ़िया शूज़ पा के टेबल चेयर लेके बैठना है, वैसे ही पढ़ना है। तो मतलब मैंने एक अलग से रूम के अंदर कॉर्नर फिक्स कर लिया था, मैं ऐसे ही पढ़ाई करता था। तो जिससे मतलब एक साल तक तो मैं घर से बाहर भी बहुत ही कम निकला और मतलब गली वालों को भी कम ही नज़र आया। मैंने अंदर ही बैठ के बिल्कुल पढ़ाई की, मतलब एक साल बाहर की दुनिया ही नहीं देखी बिल्कुल भी। और जैसे सर की डेली क्लासेस भी होती थी, सुबह सुबह सर की आठ बजे क्लास होती थी, तो वो भी ऑन टाइम लगाता था मैं, रिकॉर्डेड लेक्चर नहीं देखता था बिल्कुल। रिकॉर्डेड में ये होता है कि आज नौ बजे देख रहे हैं, कल दस देख रहे हैं, परसों देखी ही नहीं। तो लाइव क्लास लगाते थे तो लाइव साथ के साथ डाउट भी क्लियर होते थे। तो उसके बाद सर शीट्स देते थे सॉल्व करने को, शीट सॉल्व की। मैंने कोर्स परचेज करने से पहले सारी बुक्स भी परचेज की थी जो NIMCET की प्रिपरेशन में काम आती हैं, लेकिन सर से जैसे कि बात की थी तो सर का स्टडी मटेरियल ही इतना था कि उसको मतलब एक बार किया फिर दो बार किया तो किसी बुक की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। सर का मटेरियल सॉल्व करते गए और संडे के टेस्ट दिए और उसी दिन शाम को जैसे पेपर एनालिसिस करता था मैं वो, और नहीं तो जो क्वेश्चन रह जाते थे वो सर अगले दिन एनालिसिस क्लास लेते थे, सारे क्वेश्चन बताते थे। लाइव चैट के अंदर हम अपने क्वेश्चन का डाउट लिखते थे, सर उसको साथ ही साथ रिस्पॉन्स देते थे और मतलब सॉल्व करा देते थे, कोई डाउट नहीं रहता था। या मान लो कोई पर्टिकुलर डाउट होता था, हम सर को जैसे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देते थे कि सर हमें ये इशू आ रहा है, तो सर कई बार खुद ही कॉल बैक भी कर लेते थे। ये मतलब सर की बहुत अच्छी बात थी। नहीं तो सर हमें कह देते थे कि कल को इतने बजे मुझे कॉल कर लेना या फिर मैं खुद कॉल बैक कर लूँगा। वो उससे भी काफ़ी मदद मिली। मतलब सर बिल बहुत कोऑपरेट करते थे। मतलब सर मतलब मैं ये कहना चाहूँगा कि आज तक स्कूल में भी इतनी अच्छी कभी पढ़ाई नहीं की, ऐसा कभी बेस नहीं क्लियर हुआ। नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि हमने कोई कोचिंग ज्वाइन की, उसके अंदर हमें बेसिक ही नहीं हमारा क्लियर और वो एडवांस कराते रहते हैं, तो एडवांस हमें समझ ही नहीं आता क्योंकि हमारा बेस नहीं बना हुआ। पर सर ने ये बात पे बिल बहुत ज़्यादा ध्यान दिया, मतलब ऐसा नहीं किया कि नहीं तुम्हें टू का टेबल तो आता नहीं है और मैं तुम्हें बड़ी कैलकुलेशन कराता जाऊँ। सर ने अगर किसको टू का टेबल नहीं आता था, सर ने वो भी बताया, बिल्कुल उसके अच्छी तरह बेसिक क्लियर कराए, सारे फॉर्मूले लर्न कराए। मतलब फॉर्मूले सर ने ऐसे कराए कि ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले तक मतलब अच्छे अच्छे बंदे को याद नहीं होते इजीली, और सर ने पता नहीं कितने पेजेस के फॉर्मूले हमें ऐसे याद करा दिए कि मतलब वो आज भी अब भी बिल्कुल अच्छी तरह याद हैं। और डेली डेली रिवीजन कराते थे सर उनकी। फिर धीरे धीरे ऐसी प्रिपरेशन करते गए, मार्च का मंथ आ गया, फिर एग्जाम का फॉर्म फिल किया। उसके बाद सर ने टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट कर दी थी मॉक टेस्ट की, तो वो भी दिए। स्टार्टिंग में उसके अंदर मार्क्स कम आते थे स्टार्टिंग में क्योंकि वो फुल मॉक पेपर होता था। फिर धीरे धीरे वो पेपर दिए तो स्टार्टिंग में 300 के अंडर मेरी रैंक आती थी सर के यहीं इम्पीटस के अंदर। फिर 200 के अंदर आने लगी, फिर धीरे धीरे 10 20 25 मॉक हो गए, फिर 100 के अंदर रैंक आने लगी।
फिर 100 के अंदर एक थोड़ी कांस्टेंसी हो गई थी कि हाँ 5 7 10 मॉक तक आगे 100 के अंदर ही चलती रही रैंक। फिर धीरे धीरे करके 50 में भी आने लगी, मतलब 30 40 50 ऐसे चलती रही। फिर मतलब टिल एग्जाम ऐसे ही चलता रहा। बीच में कई बार ऐसा हो जाता था मैंने कोई सिली मिस्टेक कर दी मॉक देते टाइम, तो मेरी रैंक एकदम से 200 प्लस भी जंप कर जाती थी। लेकिन मैंने फिर सर से भी बात की, सर ने बताया भी सिली मिस्टेक्स को ऐसे दूर करना है, तो वो उस चीज़ का भी काफ़ी सपोर्ट मिला धीरे धीरे करके। और मतलब श-, उसके साथ साथ प्रतीक सर, जितने भी मतलब प्रतीक सर से बढ़िया तो मैं कहना चाहता हूँ कि मतलब कहीं पे भी ना तो कंप्यूटर का कोई अच्छा टीचर है इतना, ना लॉजिकल रीजनिंग का, ना एप्टीट्यूड का। मतलब प्रतीक सर ने ऐसे हमें स्टार्ट कराया था कि, अ, पूरा फॉर्मूला कैसे कोई क्वेश्चन में अप्लाई होगा उससे लेके एंड में कोई भी बड़े से बड़ा क्वेश्चन बिना पेन का यूज़ किए एंड तक सोल्व करने का सारा तरीका सर ने बताया कि कैसे उसको जल्दी से जल्दी कर सकते हैं। सोल्व तो हर कोई कर सकता है, पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए कुछ शॉर्ट ट्रिक्स काम आती हैं, वो चीज़ बताई सर ने हमें। अ, ऐसे ही करते करते, अ, मतलब एग्ज़ाम से एक महीने पहले की बात है, थोड़ा सा कि एग्ज़ाम की डेट नहीं आ रही थी तो थोड़ा सा ढील भी करना शुरू कर दिया कि हाँ डेट आ जाएगी, थोड़ा कम पढ़ लेते हैं। पर फिर सर बीच में शरद सर ने मोटिवेशनल सर हमें लेक्चर देते थे, बताते रहते थे, मोटिवेशनल वीडियोस, अ, इस बारे में बताते थे। तो उससे नहीं ये हुआ कि इस बार अब मेहनत कर ली ना अगर एक बार, तो ये हमेशा लाइफ टाइम याद रहेगी कि हाँ हमने कभी कोई मतलब काम करने के लिए की थी मेहनत, तो जिससे कि इन फ्यूचर कहीं भी कोई दिक्कत आए तो ये बात हमें हमेशा याद आ जाए कि हाँ उस टाइम मेहनत की थी तो रिजल्ट मिला था। और आज सर के ही मतलब इतनी कोशिश के कारण, अ, मतलब मेरी ऑल इंडिया रैंक 199 आ पाई है। अ, तो मतलब मैं इसका सारा श्रेय शरद सर को ही देना चाहूँगा। और मैंने जैसे कि मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि बस सर की एक बात सबसे अच्छी है जो हमेशा याद रखनी चाहिए कि आज नहीं आता ना सुबह, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है कि आज ही नहीं आता, बस रात को सोने से पहले पहले ना वो चीज़ क्लियर होनी चाहिए किसी भी कीमत पे, वो चीज़ करके ही सोना। एक क्वेश्चन नहीं आता ना उससे रिलेटेड 10 सोल्व करने हैं, सुबह नहीं आता कोई दिक्कत नहीं है, रात को सोने से पहले सब क्लियर होना चाहिए, अगले दिन नई प्रॉब्लम देखेंगे, पिछली प्रॉब्लम मतलब जड़ से खत्म होनी चाहिए। और प्रतीक सर की एक बात बहुत अच्छी लगी, उन्होंने एग्जाम देने से पहले हमें बताया कि पेपर मुश्किल आए आसान आए, तुमने मतलब स्टार्टिंग में तुम्हें लगे ना अगर पेपर मुश्किल है तो तुमने एक ही बात कहनी है सीट पे बैठ के कि भाड़ में जाए एनआईटी, हमें तो मतलब अपना बेस्ट दे के निकलना है। और यही चीज़ मेरे मतलब बहुत काम आई, जो मेरी रैंक आ पाई है ना इसके अंदर इस सिर्फ एक सिंगल लाइन का बहुत बहुत बड़ा रोल है।
स्टार्टिंग में एक दो क्वेश्चन किए मैंने पेपर में, मुझे डिफिकल्ट लगे, मैंने कहा नहीं यार मुश्किल लग रहा है, बस मैंने मन में यही बात सोची। उसके बाद मतलब मैं करता चला गया और मतलब ऐसा हो गया कि 25 क्वेश्चन तो मेरे ऐसे निकले लगातार ही मैथ्स के अंदर, जो सर ने सर के मॉक के अंदर या तो वैसे डिटो डेटा नहीं तो कुछ सिमिलर डेटा के साथ आए, जिसको मतलब मैंने 3 से 4 मिनट लगाए 25 मैथ्स के क्वेश्चन करने में। और सबसे ज़्यादा टाइम हमें मैथ्स में लगता है, इस वजह से मैंने मैथ्स किया, बाकी सारे पोर्शन किए, तो मैंने अप्रोक्सीमेटली वन एंड हाफ आवर के अंदर सारा पेपर अपना कंप्लीट कर लिया था, जिससे मुझे दोबारा दोबारा करने का टाइम मिला। स-, हम जैसे कोई भी मॉक देते थे, कुछ भी देते थे, उसमें सर बताते थे हमें कि तुमने 50 क्वेश्चन मैथ्स के हैं तो तुमने स्टार्टिंग में 2 मिनट लगाने हैं, ये दस-दस, अ, सेकंड में क्वेश्चन रीड करो, हाँ भाई आता है, मॉक, अ, मेंटल राउंड का है तो डायरेक्ट टिक कर दो, इतना सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए। वो क्वेश्चन डायरेक्ट टिक करते चले गए, जो नहीं आता वो एक दिमाग से आंखों के आगे से निकल जाता है, क्योंकि सर ने कहा था जितनी बार हम एक क्वेश्चन को देखेंगे उतना पुराना हो जाएगा, हमारे दिमाग में बैठ जाएगा, हाँ ये क्वेश्चन देख रखा है, इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ। पहली बार में नहीं हुआ, दूसरी बार, दूसरी बार में नहीं हुआ, तीसरी बार, ऐसे ही करते करते, अ, मतलब, अ, सर ने बताया कि पहले मो-, अ, मेंटल राउंड में करना है, 2 से 3 मिनट लगाने हैं, उसके अंदर कम से कम 50 में से 5-6 क्वेश्चन तो ऐसे मिल ही जाते हैं जो कि हो जाएंगे डायरेक्ट टिक करने वाले। उसके बाद फर्स्ट राउंड सर कहते थे करना है, जिसमें मतलब 1 मिनट हद से हद लगे करने में, फिर ऐसे ही सेकंड राउंड, तो ऐसे करके मैंने पेपर में भी क्वेश्चन किए, तो मेरे लगभग 25 मिनट लगे मुझे मैथ्स में 3 राउंड करने में। उसके बाद मैंने अगले पोर्शन पे स्किप किया, अ, मैंने कहा बाकी उसे दोबारा बाद में देखूंगा। ऐसे ही मैंने रीजनिंग की, कंप्यूटर किया और इंग्लिश की। मेरे मैथ्स के अंदर 32 क्वेश्चन करेक्ट हुए थे और रीजनिंग में 28 क्वेश्चन करेक्ट हुए थे, कंप्यूटर में 5 क्वेश्चन करेक्ट हुए थे और इंग्लिश के अंदर मेरे 13 क्वेश्चन करेक्ट हुए थे। और मेरा टोटल स्कोर 603 आउट ऑफ 1000, अ, NIMCET 2021 के अंदर बना था।
बहुत अच्छा लगा लविश तुम्हारी पूरी स्टोरी समझ के। और देखिए लविश ने जो बात बोली, ऑनलाइन के साथ ये सच में बहुत चैलेंजेस होते हैं। जैसे आप कभी क्लासरूम कोर्स ज्वाइन करते हैं तो क्लासरूम कोर्स के साथ होता है बच्चा सुबह आया रात तक बैठा हुआ है, ना घर वाले कुछ बोलते मतलब होते ही नहीं है, ना कोई डिस्टर्ब करता है, वो एक पढ़ाई बहुत अलग हो जाती है।
जी सर। जी सर।
पर जब घर पे ऑनलाइन रहते हुए, जैसे Impetus Gurukul के कितने बच्चों ने ऑनलाइन रहते हुए इतनी अच्छी रैंक दी, ये चैलेंज होता है। कई बार घर वालों का सपोर्ट होता है, कई बार घर वालों का सपोर्ट होता है पर घर इतना छोटा होता है कि नहीं कर पाते और डिस्टर्बेंस होता है, कोई गेस्ट आ गया, कभी कोई आ गया, बहुत सारी चीजें।
जी सर।
पर उस सब के बाद भी ये ऑनलाइन में रिजल्ट देना अपने आप में अचीवमेंट है। और आपकी सक्सेस जर्नी सुन के बहुत अच्छा लगा। I think जो बच्चे कई बार घर से नहीं निकल पाते उनको ये बहुत ध्यान से सुनना चाहिए और इसके बाद कुछ ना कुछ एक्शन लेना चाहिए। चलिए, all the best and once again congratulation. कुछ और बोलना चाहेंगे आप?
हाँ हाँ जी सर, मैं कहना चाहता हूँ।
बिल्कुल बोले।
जैसे कि मैंने ना फर्स्ट क्लास जब ज्वाइन की ना, तो उसी दिन क्या लो चांस की बात थी जो एंड तक मेरे काम आई। सर ने एक बात कही थी उस दिन कि अ, मतलब तुम ये ना सोचो कि एनआईटी क्लियर हमसे होगा या नहीं होगा, हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। सर ने मतलब हमारे जो सीनियर्स थे सर उनकी इंटरव्यू की वीडियोस डालते थे यूट्यूब पर और, और चैनल्स पर, तो हमने वो वीडियो, सर हमें कहते थे उन्हें देखने को, उससे मोटिवेशन मिलता था। सर कहते थे तुम ये ना देखो कि एनआईटी मिलेगी या नहीं मिलेगी, तुमने बस तुम्हारा ये गोल होना चाहिए कि तुमने इसी तरह नेक्स्ट ईयर मेरे साथ इंटरव्यू देना है। और मतलब सर की इ-, इतनी कोशिश सर ने करी, उसकी ही वजह से मतलब मैं आज यहाँ पे खड़ा होकर इंटरव्यू दे रहा हूँ। और मैं मतलब यही उम्मीद करूँगा कि जो जो मेरा इंटरव्यू देख रहा हूँ उसे इसमें कुछ, कुछ ना कुछ उस हेल्पफुल उन्हें दिखाई दे और कल को वो भी मेरी जगह पे आके यहीं सर के साथ खड़े होके इंटरव्यू दे। सबका मतलब एक ये सपना होना चाहिए। मेरे लिए आज ये सपना पूरा जैसे एक ड्रीम कम ट्रू वाली बात हो गई है। Thank you,
All the best बेटा, बहुत अच्छी बात है। मैं भी चाहता हूं कि बच्चे ऐसे ही आगे बढ़ें और अभी तो आपके जीवन की स्टार्ट है, अभी बहुत जर्नी करनी है। और जो बच्चा कभी भी किसी भी कारण से पीछे हो रहा है, पढ़ाई नहीं कर पा रहा है, मोटिवेट करो, वो जो करना चाहता करे, पर हमें उसको सही गाइडेंस देना है। All the best once again, thank you.
thank you sir.